अगर आप गिरते हों तो कोई बात नहीं अपने आपको खड़ा करो और फिर चलने की कोशिश करो अगर फिर गिरते हों तो भी कोई बात नहीं लेकिन अगर आपने चलना छोड़ दिया तो इसमें आपकी हार है गिरने से कुछ नहीं होता है रुकने से बहुत कुछ हो जाता है इसलिए जीवन में रुकना ही सबसे बड़ी बूल है आज मैं आपको जैसिका कॉक्स की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिनोंने कभी रुकना नहीं सीखा जन्म से ही उनके दोनों हाथ नहीं है लेकिन ये महिला कुछ ऐसे का नामे करती है जिसे हाथ होने के बावजूद अच्छे अच्छे लोग भी नहीं कर पाते बिना हाथों के जन्मी जैसिका ने अपने पैरों का इस्तमाल करके पहली आमलेस पाइलेट लाइसेंस पराप्त करने वाली महिला बनी वे अमेरिका की ताइकॉंडो असोसियेशन की पहली आमलेस ब्लैक बेल्ट भी है कितिम अंगों का उपयोग करने से इनकार कर जैसिका कार चलाती है एक कीबोर्ड पर टाइप करती है और आखों पर लेंस भी लगा लेती है वे स्कूबर डाइविंग भी कर लेती है और एरिजोना विश्व द्याले से मनोवग्यानक की डिगरी प्राप्त की है वे कई देशों के लोगों को अपनी प्रेणा का संदेश स्टेजेस पर साज़ा करके प्रेणित करती है जिसिका कॉक्स कहती है जूतों से बहार निकल कर सोचने की कोशिश करती है